निमस्कार आप देख रहे हैं नियूज़न इंडिया मैं हूँ आपके साथ पंकची आदव करते हैं बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त की बड़ी कबर के साथ दिली से बड़ी कबर जहाँ पर आज पेश होगा मोधी सरकार का 3.0 का पहला आम बजट वित मंत्री निर्मला सी सीता रमण रास्टपती से मुलाखात करेंगी 10 बजे वित मंत्री निर्मला सीता रमण लोग सभा पहुचेंगी और 11 बजे वित मंत्री निर्मला सीता रमण बजट पेश करेंगी जिस पर सभी की निकाहें टिकी हुई है कि आखिरकार आज निर्मला सीता रमण के बजट प प्यावानी है क्योंकि मौदिस सरकार 3.0 का ये पहला आम बजट है जिसको लेकर सभी की निकाहे ठीकी हुई है कि आखिरकार आज बजट में क्या कुछ राहत मिलती हुई नेजर आएगी आम आदमी को खित्री राहत मिलेगी किसानों को क्या कुछ यहां पर राहत मिलेगी और इसी को लेकर हर किसी की निगाहे ग्यारा बज़े बज़ेट पेश करेंगी निर्मला सीता रमन लेकिन उससे पहले उनके आलग अलग कारेकरम भी हैं जिसमें से फोटो शेशन भी करेंगी उसके बाद रास्ट पती से भी मुलाखात निर्मला सीता रमन की होगे उसके बाद ज कि अगर बात करें दस बजे की तो वित्तमंत्री निर्मला सीता रमर लोग सभा पोचेंगी और ग्यारा बजे वित्तमंत्री यहां पर बजट पेश करेंगी और आज देखना होगा कि आखिरकार इस पिटारे से लोगों को कितनी राहत मिलती है किसकिस विवाग को कौन-कौन स सबकी इसी पर और आपको बता दे कि ऐसा तीसरी बार है जब पेपरलेस यह बजट पेश किया जाएगा तो आपको बता दे कि मोदी सरकार थ्री पोइंटों का यह पहला आम बजट है और ऐसे में हर कोई बड़ी ही उत्सुपता से इस बजट का इंतरजार इसलिए भी कर र कोचेंगी और उसके बाद 11 बजे बजट पेश करेंगी और ऐसे में निर्मलास सीता रमन उससे पहले राष्ट पत्री द्रोपदी मुर्वू से भी मुलाकात करेंगी और जिसके बाद सीधा यह बजट पेश तो आज पेश होगा मोदी सरकार 3.0 का पहला आम बजट तो वि विक्ति मंत्री पहुच चुकी है निर्मलास सीता रमन और अब से थोड़ी देर के बाद फोटो सेशन उनका होगा 9 बज़ कर 15 मिनट पर राज्य मंत्रियों के साथ में फोटो सेशन निर्मलास सीता रमन का 9 बज़े राष्ट पती द्रोपदी मुर्वू से मुलाकात निर् पता जाएगा कि आखिरकार इस बज़ेट के पिटारे में लोगों के लिए क्या कुछ राहत है तो सभी की निगाहें आज बज़ेट पर टिकी हुई है तो आज पेश होगा बज़ेट और निर्मलास सीता रमन जो वित्यमंत्री हैं आज बज़ेट पेश करेंगी और ऐसा तीसरी बार है जब पेपर लेस ये बज़ेट होगा और आपको बता दें कि सबा नो बज़े यानि कि नो बज़ेट पंदरा मिनट पर राज्यमंत्यों के साथ में फोटो शेशन भी होगा तो बड़ी अपडेट बड़ी जान क्या रही हम आपको दे रहें जो आपको बता पेश होगा और उससे पहले रास्ट पती से मुलाकात भी करेंगी निर्मला सितारमन तो आज ग्यारे बज़े वित्मंत्री यहाँ पर बज़ेट पेश करेंगी और इसको लेकर आखिरकार सभी की निगाहें ठीकी हुई है तो भारत का केंद्रिया बज़ेट आज पेश तो मीदो भारत दिन और वित्मंत्राले पहुची है निर्मला सितारमन और ऐसे में आज मोधी सरकार 3.0 का पहला बज़ेट और इस दुरान आपको बता दे कि आएकर में छूट को लेकर भी बड़ी उम्मीदे हैं और देखना होगा आखिरकार कि मिडिल क्लास के लिए इस पिटारे में कितनी खुशी है तो सभी की निगाहें ठीकी हुई है और शेर बाजार में क्या हो सकता है ये भी आज इस बजट पर निर्भर भी करेगा तो मीदो भरा दिन और वित्म अंत्राले पहुच चुकी है निर्मला सीता रमण और 11 बज़े पेश करेंगी बज़ट तो सभी की निगाहें इसली भी हैं क्योंकि बज़ट में किसानों के लिए इंफ्रस्टेक्चर और रोजगार पर फोकस रहेगा तो आखिरकार इस बज़ट में कितनी राहत मिलती हुई नजर आएगी इसको लेकर भी सभी की निगाहें आज टिकी हुई है तो बड़ी जानकारी आपको दे रहें जहां पर भारत का केंद्रे बज़ट आज पेश होगा तो व्यापक वार्शुक वित्य विब्रण हैं और आपको बता दे कि जो की केंद्रे वित्तमंत्री हैं आज बज़ट पेश करेंगी तो वित्तमंत्राले पहुची हैं निर्मला सिता रमड तो साड़े नो बज़े रास्टपती से मुलाकात करेंगी तो आज जिस सरीके से मोधी सरकार 3.0 का ये पहला आम बज़ेट है रिसी को लेकर हमारे साथ में चर्चा के लिए कुछ महमान जुड़े उनका परीचे आपसे करा देती हूँ तो पहले सुपने उसका सबको सुन तामना है आने वाले बज़ेट की खास करके मिडिल क्लास को जो इसको सुनाता उमीदे रहती की टैक्स लैब में कमी हो देखिये बज़ेट तो आपके लिए तरीके से जो प्री बज़ेट लाए गया तो जो फरवरी भी लाए गया तो उ कि जॉप दूइंग बीजनेस करना चाहिए बिजनेस आदानी से होना चाहिए तो मतलब कहीं न कहीं सरकार को बिजनेस को पर फोकस रखना पड़ेगा अर्विया इने कहा है कि आप महंगाई कि जादा चित्ता मत कीजिए जो महंगाई से डारेक्ट्री अफेक्टेड है बत उसको कहीं न कहीं से सब्सक्राइज किया रखे तो यह सब दिखलाता है कि सरकार की धन से जाने वाली है सरकार का बड़ा किलर कट होगा एक को दोनों चीजे फर्म स्टैप लेगी बहुत ज्यादा ऐसे स्टैप मत हुझे कि कोई रेवडी बाटने जा रही है यह बात जरू उनके लिए रिज़रविशन दिया तो उनके एक बीजेटरी सपोर्ट वी दिया जाए उनको कहीं बिजनेस में लाने के लिए इन सब जीजेद दिवरें कि आपको बेरोजगारी को भी कम करना है तो जैसे असी लाग के आसपास की बात मानकी जल जोग रह साल बेरोजगारी प्राइट सक्राइब नोकरिया दे दूसरा कि आप सेल्फ डवलब हो अपने स्किल आप इतनी डवलब हो कि आप रोजगार में रोजगार में सरकारी नोकरियों के कोई बहुत जादा चांसे नहीं कि आप अब आपके चैलेंजेज हो गए है आटिफिचल इंटेलिजन्स और दूसरे आपके चैलेंजेज आगे जो है जो इंटरनेशनल मार्केट है आप उससे भी कहने कही जाकर के गवर्न होते हैं आटिफिचल इंवार्मेंट आपको एक्ड़ करके रखना है उसको भी आपको जाए करना है तो आपको गौर्णनेट की जाबे हैं जो खासकर कि जॉप आपको अंसर देना जो आप देना इस तरह की जिज़ा है कि आटाटा तैली करना है वह सब जो नॉर्मली दूसरे गलासे जॉब इस जाब बढ़ने के सम्भाना नहीं है कि इस्टी तरी बहुत जब वापस रोटूंगे और सीधी तस्मीरे अपने दर्शकों को दिखा देते हैं कि देखें सीधी तस्मीरे आपको दिखा रहे हैं जब ये बजट को लेकर यानि कि निर्मला सीतरमान पहुच चुकी हैं और इसके बादा फोटो शेशन जो है वो शुरू होने वाला है तो देखिए सीधी तस्मीरे हम आपको दिखा रहे हैं पर राज्य मंतियों के साथ में फोटो शेशन और आज इस पिटारे से कितनी राहत आम लोगों को मिलेगी इस पर भी सभी की निगाहे हैं और सीधी तस्मीरे हम आपको दिखा रहे हैं निव्जवन इंडिया सीधी तस्मीरे दिखा रहे हैं जहां पर आपको बता दे कि आज इसी पिटारे से निकलेगी आम लोगों के लिए वो राहत आखिरकार मोधी सरकार 3.0 में क्या कुछ खास इस बज़ट में रहेगा 11 बज़े के बाद वो तस्मीर भी किलियर हो जाएगी और अब निर्मला सीतारमन जो है वो निकल चुकी है तो सीधी तस्मीरे आपको दिखा रहे हैं जहां पर वित्यमंत्री निर्मला सीतारमन आज बज़ट पेश करेंगी तो आम बज़ट और इस बज़ट पर सभी के निगथए कि आखिर कार कितनी राहत चाहें आएकर को लेकर बात करें किसानों को लेकर बात करें रोजगार की बात कर do आखिर काहां पर किस तरीके से यह बज़ट पेश होगा तो इस उम्मीद पर कितना खरा यह बज़ट उतरता है तो आम बज़ट को लेकर अब निर्मला सितारमन निकल चुकी है और 11 बज़ट सब के सामने पेश किया जाएगा लोग सभा पहुचेंगी जहां पर 11 बज़ट पेश होगा लेकिन उससे पहले राष्ट पती द्रोपदी मुर्मू से भी मुलाकात निर्मला सितारमन की होगी और उसके बाद लोग सभा पहुचेंगी जिसके बाद 11 बज़ट पेश करेंगी तो यह सीधी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर निर्मला सितारमन इससे पहले फोटो शेशन भी ह होगा और उसके बाद में राष्ट पती द्रोपदी मुर्मू से मुलाकात तो आज मोदी सरकार 3.0 का यह पहला बज़ट है और इस पर सब की निगाहें भी टिकी हुई है और तमाम वादे इस बार किये गए थे अब देखना होगा उन वादों पर कितना खरा उतरा जाता है और आम लोगों को इससे क्या राहत मिलती है किसानों के हितकी हमेशा सही बात होती रही है ऐसे में देखना होगा कि आखिरकार किसानों को इसमें कितनी बड़ी राहत मिलती हुई नज़र आएगी अर्थ वेवस्था की बात हमेशा सही हमने सुनी है तो बिल्कुल और राजेश पैनल सी हमारे साथ में जुड़े हुए हैं साती बर्जेश भर्टी किसान नेता हमारे साथ में जुड़े हुए है बिरजेश जी क्योंकि आज बजट पेश होगा ऐसे में आपको क्या लगता है किसानों के लिए क्या कुछ सरकार को करना चाहिए और कितना पिछली बार के मुकाबले इस बार कितनी उम्मीदे अलो बिरजेश जी आवाद मिल पा रही है क्योंकि पिछली बार के मुकाबले अगर हम बजट को देखें इस बार किसानों को कितनी उम्मीदे इस बजट से देखिए पंकर जी दस साल सरकार हो गए और ती सरकार का पीसरटा में है किसान को हर बार उम्मिद रहती है कि कुछ नदे कहीं है लेकिन प्ष्ले दस साल में किसान कि लागू करें स्वामी नातनायार की पॉट शीटु फिलस कि लागू करें हमारी पिसान नीदी यह आप जहां से सुनना किसान नीदी जो हमारी 6000 रुपे हैं मुझे और धिए 15000 रुपे इस प्जट में सरकार करें जिससे किसान को मिल सके जो हमारे करज जो हमारे किसानों पर कर्ज है उसको माप करने काम करें पहली बाती थी मैं आप से कहूंगा जो हमारे किसान साथ साल के हो गए हैं जिनको जो प्रेफ में काम नहीं कर सकते जिस तरह गौर्मिंट के अधिकारियों को यह जो है पैंसन देते हैं उस तरह किसान को 10,000 रुटे की पर कम से किसान को सीथरार कर सकते हैं यह तो जी गोटना कि यह लेकिन अभी तक किसी की चीज पर इन्हों ने कोई कुई काम नी किया है इसलिए आज ये सरकार का पीसरी जो इनकी सरकार बनी है तीसरा हो सरकार प्रम का पहला बज़ता रहा है तो इसमें यह नहीं दिखाना देए कि हम किसान हेतेजी हैं और किसान के फक्स में हम काम करने के लिए तरियाद है ठीक है विर्जेश जी वापस लोटूंगे राजेश जी से समझते हैं राजेश जी किसानों को लेकर अभी जिसरीके से विर्जेश जी बोल रहे हैं इतना कुछ अगर होता है या MSP लागू होती है तो कितना असर पड़ेगा कि अपने कहना है कि इतने कर देंगे तो मारे पास इतना पजट अलोपेशन के लिए पैसे नहीं होता है किसानों का यह कहना कि आप अमें सपोर्ट नहीं तो हम सर्वाइव कैसे करेंगे तो जो ओडिनेशन है इन बित्विन विल्सानी सटार जीरे जीरे स्टैप चल रही है किसी धन से किसानों को उसके पैसे जितना उनका अच्चा या प्लस प्रॉफेट और इन की भरपाई की इसके भरपाई करने के लिए जरूशी नहीं हो तो है मिल्स कि अमेस्पी एक मिल्स पार्ट पाठी झालेगी और उस खालूले पें माल कि रिखेंगा और खरीद के कहा श्कॉर कया जाएगा और कैसे कि में जरूर है कि कि मुझे आप तक का बजट देखने सा सब्सक्राइब हो जाएंगे और उसके लिए चाहे कोई तरीका अपनाना पड़े जिससे के एक तो सब्सक्राइब किया जाए जब उनका माल ज्यादा बना तो उपको एक्सेस कर सके अपने समोगों के दोरा अपने अपने दूसरे और नाइजिशन के दोरा कि जिससे की तहां पर उन जगह पर पहुंच सके जहां पर आपको प्राइज की प्राइज मिलें सब्सक्राइब करेंगे जो आम जनता है आपको प्राइज करेंगे जो आम जनता है आखिरकार चाहें खाने पीने की चीजों से लेकर जो बेसिक चीजे हैं उन पर जिस तरीके से टेक्स लगा दिया जाता है अगर इस दुराने हम पूरे सिनरियो को देखें कि आखिरकार कहां पर राहत मिल सकती है और किस जगह से राहत मिलते हुए जो अर्थ विवस्ता है वो भी सम्बली रहे ऐसा कुछ इस बार तेके आप जो जिन टैक्सों की बात करिए बिसिकली इंडारेक्ट एक टैक्स बिसिकली टैक्स यह जो है स्टेट और सेंटर कोडिनेट करती है अलक संसल है वो इस बजट का परवी में आती नहीं है यह बजट या इस इस चैंटर उ तो अगर दो कोड़ कहा है उनकों का अच्छी बांग आग अच्छी वें ऑच्छी हो जाए लेकर आप अगर यह सचेट को मी बहुत जागा रहाए क्या जो आ कि अई चैंटर पास है कि है यह अगर कोडिनेशन के लिग है अगर पास आपके साहन है प्लान शेक टैक्स को प्रच्टिकली लगता नहीं है कि जितना हमें पैसा चाहिए और जितना हमें एक्सक्राइश कर सकते हैं तो बहुँ जादा सामद जिसे नेश्में गैप है तो अपको कहें नेकर फुल्फिल करना पड़ेगा, कम्प्लाइंस अच्छी हो जाएं, अच्छी हो जाएं, तो बहुत है कि आएकर को लेकर सब भी को बड़ी उमीद रहती है कि आएकर पर या तो छूट मिले इस तरीके से तो क्या लगता है इस बार के बजट में? तो बहुत है कि आएकर में दो चीज़ेंगे और रेजिम एक नूरेजिम एक नूरेजिम में फरक पड़ता है, मुझे लगता है कि इस बार टेक्स लेब में आपको बेन्फिट दिया जाएगा, कुछ टेक्स लेब कम की जाएंगे, कुछ लिमिट जो होती है माल लिजए अ साथ लाग रुपे करी जाएगी, जिसे कि आम आते है, कि उससे सरकार के ओपर कोई टैरेक्स लेजिम में आईए, और नूरेजिम में आपको टेक्स लेब में कुछ कुछ टाउन करके, कुछ बेन्फिट जिया जाएगे, जहां आज की देवा कुछ जार टेक्स लगता है, वहां उसको 10,000 या 15,000 प्रे में लाकिक टक्ता हूं किया है, बिलकुल वापस लोटूंगे, और बिरजेश ची क्योंकि कई बार हमने चर्चा की है, और किसानों का ये भी कहना रहता है, कि हम कुछ भी खरीते हैं, उस पर GST लगती है, उस GST को कम किया जाए, क्योंकि उतनी इंकम नहीं है, जितना खर्च हो जाता है, किसी भी उपकर उनको खरीदने में, तो क्या लगता है, क्या इस दुरान छूट को लेकर आखिर कार इस पर कितना असल नज़र आएगा? गज़ी बात क्या है, मैं पहले ही बता चुता हूँ, कि किसान जो फ़सल पैदा कर रहा है, वो वपारी को दे रहे हैं, तो पर इस पर पर तेस्स दे तेस्स को किसान जहेलता है, उस फिर उस जहेल रहे हैं, हम यह कह रहे हैं, कि आप MSP लाग़ कर दीजिए, कि किinkि वापक से सब्सक्र tutti लेकिन सरकारों इस सब्सक्राइब less कि अबहुत में धो कहीं हुआ है भी मिन्म नहीं देनी है लेकिन आप है बजा रहा पैसे गोनाएगा और उसमें जैसे हम पहली कह रहे हैं कि इस तरह इन्होंने कहा था कि हम बेजली में आपको छूट देंगे आपकी जो है हम जितने भी मीटर्स हैं त्वैलों पर आप नहीं लगाएं आप बिजली माप शूट दी जाएगी लेकिन क्या हो रहा है उस्तरपरदेश की बात कर लें जो मुख्य मंत्री बने स्याइज दिन आप योगी जी इन्होंने कहा था किसान को किसान को कर रहे हैं आप पूरे उस् इस पर ध्यान देना होगा खर देखना होगा कि आखिरकार आज क्या कुछ बजट में निकल कर सामने आता है बिरजेश ची राजे जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुनने के लिए और आपको बता दे कि आज मोधी सरकार 3.0 का पहला आम बजट है और सभी की निकाहें इसलिए भी टिक है कि आखिरकार आज बजट क से कितनी राहत मिलेगी इस पर भी जो तस्वीर है वो पूरी तरीकी से साफ हो जाएगी मेरे साथ फराल इतना ही आप देखते रिए निज्वर इंडिया